नमस्कार जी साथियों, मैं आपका साथी मुन्ना साहनी आप सभी को और एक बार मेरे इस यूट्यूब चैनल में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूँ। आज मैं इस वीडियो में ये बताने वाला हूँ कि आप बहुत ही कम समय में कैसे kendriya hindi sansthan Agra की परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं और क्लियर भी कर सकते हैं। साथ में ये भी बताने वाला हूँ कि 2024 में exam centre को लेकर एक बहुत बड़ा बदलाव किया गया है। 2023 में exam centre बस दो ही था, लेकिन इस बार exam centre पाँच या छः जगह आयोजित की जाएगी। जैसे उड़ीसा वाले भुवनेश्वर में देंगे, पश्चिम बंगाल वाले कोलकाता में देंगे और असम वाले गुवाहाटी में देंगे, ऐसे हैदराबाद और अनेक जगह हैं। तो इसीलिए सभी अपने अपने राज्य में देंगे तो इस बार कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है। उसी को आधार मानकर हमें थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा और हम लोगों के पास बहुत ही कम समय है। तो इस कम समय में कैसे हमें तैयारी करनी है, मैं आज इस चीज़ को बहुत ही डिटेल्स में बताने वाला हूँ, तो ध्यान से आप लोग सुनने का प्रयास कीजिएगा। सबसे पहले जब आप तैयारी करते हैं तो इस बात का विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर पहले उठाइएगा, उसे एनालिसिस कीजिएगा, उसे विश्लेषण कीजिएगा कि प्रश्न कहाँ से आता है। तो कुल मिलाकर मैं यही कहूँगा कि प्रश्न जो है हंड्रेड मार्क्स के आते हैं, उसमें सेवेंटी फाइव मार्क्स का एमसीक्यू आता है और ट्वेंटी फाइव मार्क्स का सब्जेक्टिव आता है। तो आप विशेष रूप से 75 मार्क्स के ऊपर ध्यान दीजिएगा। मैं ये नहीं कहता कि आप 25 मार्क्स को छोड़ दीजिए। तो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन जब आप उठाएँगे तो उसे आप अच्छे से पढ़िएगा और अच्छे से देखिएगा और अच्छे से ध्यान से उसे मतलब अच्छे से याद करने की कोशिश कीजिएगा, क्योंकि कभी कभार क्या होता है, हमारे समय भी ऐसे ही हुआ था। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर बहुत सारे मतलब उसी से प्रश्न आए थे और मुझे बहुत ही ज़्यादा खुशी हुई थी कि प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर सॉल्व करने से बहुत ज़्यादा हेल्प मिलता है। तो आप लोग भी, मैं जो भी प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर अपलोड किया हूँ उसे अच्छे से पढ़िएगा, अच्छे से ध्यान से याद कीजिएगा। और एमसीक्यू की बात करें तो आप लोग एमसीक्यू के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान दीजिएगा, क्योंकि मान लीजिए अगर आप 75 मार्क्स में से अगर आपका मार्क्स अच्छा आ जाता है, अगर लेखन कौशल हम सब की उतनी अच्छी नहीं होगी क्योंकि हम सभी कोई हिंदीतर प्रदेश से हैं, हमारी हिंदी उतनी स्पष्ट नहीं होती है, तो लेखन कौशल के ऊपर अगर ध्यान देते तो सिलेक्शन तो ऐसे ही मतलब बहुत ही कम हो जाता, क्योंकि लेखन लेखनी कौशल जो है सब्जेक्टिव बस और सिर्फ और सिर्फ 25 मार्क्स का ही आता है और ऑब्जेक्टिव जो है 75 मार्क्स का आता है। अगर आप उधर 75 मार्क्स में से ज़्यादा अंक प्राप्त कर लेते हैं तो इधर सब्जेक्टिव में कम अंक प्राप्त करने से भी ऑब्वियसली आपका मार्क बढ़ेगा और निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन हो जाएगा। वैसे जनरल नॉलेज की बात करें तो मैं मैं जो पढ़ा था ऐसी एमसीक्यू टाइप क्वेश्चन बहुत ज़्यादा सिलेक्टिव क्वेश्चन और उसी से सारे प्रश्न आए थे। मैं वो चीज़ अभी रेगुलर वीडियो बनाते रहूँगा, आप लोग अपडेट रहिएगा और उसी से सारे प्रश्न आएगा और आप अच्छे से पढ़ने की कोशिश कीजिएगा, अच्छे से याद कीजिएगा। शिक्षण अभिरुचि की बात की जाए तो शिक्षण अभिरुचि के लिए मैं आपको बुक भी बता दिया था, और उसके ऊपर मैं वीडियो लाने वाला हूँ, सबके लिए अलग-अलग वीडियो लाने वाला हूँ, तो आप लोग उसे ध्यान से उसे इग्नोर मत कीजिएगा। मैं इसीलिए ये वीडियो बनाने के लिए मतलब प्रयास कर रहा हूँ कि आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा परेशानी का सामना करना ना पड़े, कम समय में कैसे आप लोग यानी कि सिलेक्ट हो सकते हैं। और क्योंकि यहाँ पे लिमिट सीट है, यानी आपको अपने राज्य के बच्चों से कंपटीशन करना है और अच्छे से करना है। प्रश्न बहुत ज़्यादा सरल आता है, सरल आने पर भी हम चूक जाते हैं, हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाता है, तो उस वक्त हमें बहुत ज़्यादा बुरा लग जाता है। और इस बार कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ने वाला है, तो हमें थोड़ा सा ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा और इसके लिए कोई डरने की बात नहीं है। मैं वीडियो बनाने के लिए प्रयासरत हूँ, आप लोग भी, मुझे विश्वास है कि कोशिश आपकी जारी है कि आप लोग भी अच्छे से मेहनत करते होंगे और निश्चित रूप से आपका सिलेक्शन होगा। और जनरल नॉलेज, शिक्षण अभिरुचि और साहित्य के ऊपर आप लोग विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा, क्योंकि अगर आपका इधर 75 मार्क्स में से अगर ज़्यादा मार्क्स बढ़ जाता है तो आप इधर सब्जेक्टिव में कम भी लाते हैं तो वो दोनों ऐड होकर के आपका मार्क्स ज़्यादा हो जाएगा। लेकिन लोगों की बात में ये भ्रमित नहीं होइएगा कि लोग बहुत कहते हैं कि यानी सब्जेक्टिव बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अगर मान लीजिए 75 मार्क्स हमारा ख़राब हो जाता है, अगर हम 25 मार्क्स जो है अच्छे से लिखते हैं तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, हमारा मार्क्स जो है कम हो जाएगा और हम सिलेक्टेड कैंडिडेट्स में नहीं आ सकते हैं। ऐसे सिलेक्शन भी बहुतों का हो जाता है जिनका जनरल नॉलेज बहुत ज़्यादा स्ट्रांग होता है, शिक्षण अभिरुचि अच्छे कर लेते हैं। और हिंदी साहित्य की बात करें तो आप लोग जो बीए में पढ़े हैं उतना ही काफ़ी है। और आप लोग भाषा के ऊपर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, ग्रामर के लिए थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा, उसके लिए अच्छे से पढ़ लीजिएगा। फिर भी प्रश्न बहुत ही ज़्यादा सरल आता है और अच्छे से पढ़ रहे होंगे, कोई बात नहीं, सिलेक्शन तो पक्का होगा। लेकिन जनरल नॉलेज का जो मैं जो वीडियो लाने वाला हूँ उसे आप ध्यान से पढ़िएगा। कम से कम एक हज़ार एम सी क्यू तो मैं आपको देने वाला हूँ और उसी से अच्छे से पढ़िएगा, उसी से सिलेक्शन हो जाएगा। और शिक्षण अभिरुचि के लिए भी मैं अलग-अलग से वीडियो लाने वाला हूँ। और बात की जाए सब्जेक्टिव की, तो सब्जेक्टिव में जब आप ऐसे लिखते हैं तो ऐसे को लिखने का सबसे आसान तरीका और सबसे प्रभावी तरीका यही है कि आप उसका शीर्षक देते जाइएगा। ऐसे शीर्षक, मेन शीर्षक एक ही होता है, लेकिन जब हम लिखते हैं, जब उसको वर्गीकरण करते हैं ऐसे में, तो उसका हमको हेडिंग देना पड़ता है क्योंकि वो ज़्यादा प्रभावित होता है। मैं भी ऐसे ही किया था, मेरे सीनियर्स ने मुझे ऐसे ही बताए थे और मैं भी आपको ऐसे ही बता रहा हूँ, आप लोग भी ऐसे ही कीजिएगा। मेन विशेष रूप से आप लोग ऑब्जेक्टिव पे ज़्यादा ध्यान दीजिए और सब्जेक्टिव पे भी दीजिए, मैं ये नहीं कह रहा। लेकिन जब आप प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर जब उठाएंगे और देखेंगे, जब उसे एनालिसिस करेंगे, तो इस बात को इग्नोर कभी नहीं कीजिएगा कि ये क्वेश्चन आने वाला नहीं है। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन बहुत सारा आया था और ये से में वही चीज़ पढ़िएगा जो आपके प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर में है, क्योंकि चार ऐसे आते हैं, उसमें से आपको एक लिखना पड़ता है।
और लिखने के लिए हमें एक ही पेज दिए जाते हैं, ज़्यादा पेज नहीं रहता है, क्योंकि बहुत ही कम शब्दों में अच्छे अच्छे शब्द चयन करके शुद्ध परिनिष्ठित हिंदी भाषा का प्रयोग करके अच्छे से हमें लिखने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि आप अच्छे से लिख पाएंगे। टाइम तीन घंटा होता है, सफिशिएंट टाइम होता है। आप जल्दी जल्दी लिख करके भागने का प्रयास नहीं कीजिएगा। ऐसे तो तीन घंटा पूरे मतलब मिलते हैं, आप लोग उस तीन घंटे को अच्छे से मतलब उपयोग में लाइएगा। मैं तीन घंटा पूरा एग्ज़ाम बैठा और एग्ज़ाम देते समय हमें बहुत ज़्यादा डर भी लगता है, तो एमसीक्यू करते समय इस बात को आप विशेष रूप से ध्यान दीजिएगा कि जब आपको एमसीक्यू का आंसर नहीं आता है तो थोड़ा सा आप रुक करके आप दूसरे क्वेश्चन पे जा सकते हैं। जब वो प्रश्न का आपको उत्तर मिलेगा तो फिर आप आ सकते हैं, क्योंकि एक बार टिक करने के बाद क्या होता है कि मतलब आंसर जो है गलत इंप्रेशन हो जाता है और डबल करने से मार्क्स जो होता है वो नहीं मिलता। और सबसे बात ये है, सबसे अच्छी बात ये है कि यहाँ पे नेगेटिव मार्क्स नहीं होते, तो नेगेटिव मार्क नहीं है तो आप लोग पूरे के पूरे प्रश्न अटेंड कीजिएगा और अच्छे से कीजिएगा और ध्यान से करने के लिए ध्यान से कीजिएगा और इसमें डरने वाली बात नहीं है। वैसे exam centre में तो बहुत बच्चे एग्ज़ाम देने के लिए आते हैं, एग्ज़ाम देने तो आएंगे ही क्योंकि सभी को चाहिए। तो हम सभी को बस एक ही सीट चाहिए होता है, एक सीट के लिए उतने लोगों को देखकर हमें नहीं डरना चाहिए। मैं तो बोल रहा हूँ लेकिन डर तो मुझे भी लग रहा था। मेरे सीनियर्स ने मुझे कहा था कि डरने वाली बात नहीं है, तैयारी किए हैं तो सिलेक्शन पक्का हो जाएगा। तो इसीलिए आप लोग अच्छे से धैर्य के साथ शांतिपूर्वक आप एग्ज़ाम में बैठिएगा, अच्छे से अटेंड कीजिएगा और ये एक ही घंटे में कि मुझे जल्दी जल्दी करना है, ऐसे प्रश्न बहुत ही सरल आता है, आपका एग्ज़ाम बहुत ही जल्दी हो जाएगा। मेरे साथ भी जो बैठे थे बहुत ही जल्दी करके निकल गए थे, लेकिन मैं सबसे लास्ट में निकला था। सभी मित्रों ने कह रहे थे कि एग्ज़ाम तो अच्छा ही हुआ है, लेकिन अच्छा सभी का होता है और जिनका मार्क्स ज़्यादा अच्छा होता है सिलेक्शन उन्हीं का होता है। तो इस बात का भी हमें विशेष रूप से ध्यान देना है कि अच्छे से शांतिपूर्वक करना चाहिए और डरने वाली बात नहीं है, है ना। तो इसीलिए मैं जो भी वीडियो अपलोड करूँगा आप लोग उसे इग्नोर नहीं कीजिएगा, क्योंकि मैं भी आप लोगों के लिए सिलेक्टिव प्रश्न मतलब बहुत ज़्यादा उसमें मेहनत लगता है, तो आप लोगों के लिए ही है ये वीडियो और अच्छे से उसको याद कीजिएगा। जो भी शिक्षण अभिरुचि के लिए भी वीडियो लाने वाला हूँ और हिंदी साहित्य के ऊपर भी लाने वाला हूँ और सब्जेक्टिव के लिए भी लाने वाला हूँ। प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन पेपर और आने वाला है, तो उस, आप उसे अच्छे से पढ़िएगा और उसी से आपका सिलेक्शन भी हो जाएगा। तो अंत तक देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत शुक्रिया और धन्यवाद। आप लोगों की मतलब सिलेक्शन हो जाए, भगवान से मेरी यही दुआ है और अच्छे से मेहनत कीजिए, सिलेक्शन पक्का है, आपको बस एक सीट चाहिए। चलिए अब अगले वीडियो में मिलते हैं नए वीडियो के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया, नमस्कार।